अप्रैल और मई के महीने में हमारे यहाँ ये ख़ास तरीके के वेफर्स बनाए जाते हैं, जिसे आलू और साबूदाने की चकली कहते हैं। इसे हम गर्मियों की छुट्टियों में बहुत ही मज़े से बनाया करते थे। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। आप इसको पहली बार में ही एकदम परफेक्ट बनाकर साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। बिना पकाए और बिना धूप में सुखाए आप इसको फटाफट बना के रेडी कर सकते हो। तो साबूदाने आलू की ये चटपटी मज़ेदार सी चकली बनाने के लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है और इसमें हमें आधा किलो साबूदाना डाल देना है। तो मैंने जो ये मीडियम साइज़ वाले साबूदाना होते हैं ना, ये लिए हैं। तो एकदम परफेक्ट नाप से मैं आपको ये रेसिपी बनाना बता रही हूँ। और ये जो साबूदाने आलू की चकली है ना, एकदम फटाफट बन के तैयार होती है, क्योंकि इसमें कुकिंग प्रोसेस बिल्कुल भी नहीं होता है। तो हमें यहाँ पे साबूदाने में पानी डाल के इसको अच्छे से दो तीन बार पानी से धो लेना है, जिससे साबूदाने में जितना भी स्टार्च है ना, वो सारा निकल जाए। तो दो तीन बार पानी से धो के मैंने यहाँ पे साबूदाने को ले लिया है। अब हमें साबूदाने को पानी में भिगोना है। तो हम इसमें पानी डालकर साबूदाने को भीगने के लिए रख देंगे ढककर करीबन सात से आठ घंटे के लिए। तो ओवरनाइट मैंने इसको भीगने के लिए रख दिया था और देखिए साबूदाना हमारा अच्छे से भीग के तैयार हो गया है। ये देखिए फूल के ये अपने साइज़ में डबल हो जाता है और हम इसको दबाएंगे तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैंने यहाँ पे एक पतीले में पानी को उबाल लिया है, अच्छे से गर्म कर लेना है पानी को। उसके बाद इस गर्म पानी को हमें यहाँ पे भिगोए हुए साबूदाने में डाल देना है। तो ये गर्म पानी हमें इतना डालना है जिससे साबूदाने जो हैं सारे वो अच्छे से डूब जाएं। और पहले जब हमने साबूदाने को भिगोया था तो वो सारा पानी साबूदाने ने सोख कर लिया था। अब हमें ये गर्म पानी डालकर इसको ढककर आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो चलिए आधे घंटे हो गए हैं, अब हम साबूदाना चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने जो गर्म पानी में इसको ढक के रखा था उसकी वजह से साबूदाना जो है वो अच्छे से बिल्कुल पक गया है। आप देख सकते हैं साबूदाना पकने के बाद जैसे ट्रांसपेरेंट हो जाता है, बिल्कुल वैसे ही हो गया है ये। और इस मेथड से इसको बिल्कुल भी पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपको लगे कि साबूदाना कच्चा है तो आप दो मिनट इसको गैस की फ्लेम पे पका सकते हो, बट इस मेथड से आप ट्राई करना, एकदम परफेक्ट बनते हैं साबूदाने आलू की चकली। अब साबूदाना तो हमारा तैयार है और जो हमने पानी का रेशियो डाला था वो भी एकदम परफेक्ट है। अब हमने आधा किलो साबूदाना लिया था तो आधा किलो ही मैंने यहाँ पे उबले हुए आलू लिए हैं और ये मैंने लाल वाले आलू लिए हैं, जो कम स्टार्च वाले आलू होते हैं वही आप लीजिएगा। तो आलू को उबालने के बाद इसके छिलके हमें सारे उतार लेने हैं। उसके बाद हमें आलू को मैश करके डालना है। तो इस तरीके की मैंने एक छन्नी ले ली है और छन्नी की मदद से हम इसके ऊपर आलू को मैश करेंगे, जिससे आलू के जो मोटे-मोटे दाने होते हैं ना, वो बिल्कुल भी इस चकली के अंदर नहीं जाएंगे। तो इसी तरीके से हम छन्नी के ऊपर आलू को मैश करके डालेंगे। तो सारा जो हमने आधा किलो आलू लिया था, इस तरीके से हमें मैश करके बिल्कुल डाल देना है साबूदाने के अंदर। और इसमें आप देख सकते हैं बिल्कुल भी गुठलियाँ वगैरह कुछ भी नहीं है। अब इस साबूदाने आलू की चकली को चटपटा और फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। तो मैंने एक चौथाई छोटी चम्मच जितना हींग डाल दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा साबुत जीरा डाल देंगे। अब इसमें हम तीन बड़े चम्मच नींबू का रस डाल देंगे। तो इससे बहुत ही बढ़िया चटपटा फ्लेवर आता है, इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अब मैंने यहाँ पे मिर्ची का पेस्ट लिया है, तो ये भी तीन बड़े चम्मच है। तो कुछ हरी मिर्ची को मैंने पीस लिया था ग्राइंडर जार में और साथ ही में नींबू का रस भी हमने निचोड़ कर डाला है। तो नींबू का रस और हरी मिर्च का पेस्ट ये दोनों आप ज़रूर डालना, इससे चकली का स्वाद बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो मैंने मीडियम तीखा ही डाला है, आप अपने हिसाब से तीखापन कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। तो मैं दो चम्मच जितना नमक डाल रही हूँ। और नमक डालने के बाद जब आप इसको मिलाएं तो आप एक बार इसको चख लीजिएगा, क्योंकि नमक का स्वाद जो है वो टेस्ट के हिसाब से थोड़ा कम ही होना चाहिए, क्योंकि जब ये चकली सूख जाती है तो फिर नमक ज़्यादा लगता है। तो इसलिए हमेशा अपने टेस्ट से थोड़ा कम ही नमक डालें। अब सभी चीज़ें तो हमने यहाँ पे मिला के तैयार कर ली है और ये जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है। इसमें आपको अलग से पानी वानी बिल्कुल मिलाने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से एकदम गाढ़ा होना चाहिए चकली का बैटर। तो आज हम इसको चकली वाले डिज़ाइन में बनाना बता रहे हैं। उसके लिए आपको मशीन वगैरह की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं एकदम आसान तरीका बता रही हूँ आपको। इस तरीके का हमें पाइपिंग बैग ले लेना है। तो आप रेडीमेड पाइपिंग बैग भी ले सकते हो या फिर आप इस तरह से कोन जो है घर पे भी बना सकते हो बहुत आसानी से। और इसके अंदर हमें जो ये आलू साबूदाने की चकली का बैटर है वो हमें भर देना है। और ज़रूरत अनुसार इसको भरने के बाद आप इसके ऊपर रबर या फिर क्लिप कुछ भी लगा लीजिए और फिर हम इसको कट कर लेंगे। जितना मोटा या पतला आप चकली बनाना चाहते हो उस हिसाब से आप इसको कट कर लें। और बस कट करने के बाद आप इसको किसी भी प्लास्टिक की सीट के ऊपर इस तरीके से चकली का डिज़ाइन बना लीजिए। तो मैंने एक कपड़े के ऊपर ये प्लास्टिक की मोटी सी शीट बिछा ली है, उसके ऊपर ही हम ये सारी चकली एक एक करके बना लेंगे। आप चाहें तो किसी और शेप या डिज़ाइन में भी इसको बना सकते हैं, बट ये चकली वाले डिज़ाइन में अगर आप बनाओगे तो ये बिना धूप के भी बहुत ही आसानी से पंखे में सूख के तैयार हो जाता है। तो देखिए हमने यहाँ पे पाइपिंग बैग से ही सारी यहाँ पे चकली बना के तैयार कर ली है और इसको अभी हमें पंखे में ही सूखने देना है और ये एक से दो दिन में ही सूख के तैयार हो जाता है। तो एक दिन पूरे हो गए हैं चकली को सूखते हुए पंखे की हवा में और देखिए ये काफ़ी बढ़िया तरीके से सूख भी गया है।
इसको हम क्या करेंगे, पलट देंगे। तो सारी चकली को पलट के हम इसको एक रात के लिए और सुखा लेंगे। तो देखिए हमारी चकली जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पे सूख के तैयार हो गई है। जब आप इसको पंखे में अच्छे से एक दो दिन सुखा लें तो इसको स्टोर करने से पहले आप एक से दो घंटे की बस धूप दिखा दीजिए, ताकि आप इसको साल भर तक स्टोर कर सकें। और एकदम बढ़िया लाजवाब और दिखने में एकदम सुंदर हमारी ये आलू साबूदाने की चकली बन के तैयार हो गई। अब आप इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लीजिए, साल भर भी ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और अगर आपके बच्चों की गर्मियों की छुट्टियां चल रही हैं तो बाज़ार के वेफर्स या फिर चिप्स वगैरह खाने के बजाय आप उनको घर का बनाया हुआ ये हेल्दी आलू साबूदाने की चकली बना के ज़रूर खिलाइए। अब इसको मैं आपको तल के दिखाती हूँ। तो तेल को अच्छे से गर्म कर लीजिए और फिर हम इसमें डाल देंगे ये चकली और इसको हम फ्राई करके निकाल लेंगे। तो सूखने के बाद भी और तलने के बाद भी ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। तो दोस्तों बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का, आप सब बना के ज़रूर ट्राई करना और अपने दोस्तों घर वालों के साथ भी ज़रूर शेयर करना। आप मेरी ये आलू साबूदाने की चकली को कितने नंबर देंगे, मुझे आप एक से दस के बीच में नंबर ज़रूर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं आप सबसे एक और नई और लाजवाब सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।